हाई गाईज वेलकम बैक टू नियू व्लॉग तो कैसे हैं आप सब उमीद है सब अच्छे होंगे तो अभी है सामका टाइम सुबह मैंने च्छत में ड्रम वगरा फिलाए थे और अभी च्छत साफ करूँगे क्योंकि अब कल से गेहों सुखाने के लिए डालेंगे न तो वह ही है आजकल काम थोड़ा मैनेज करना मुस्किल हो जा रहा है बहुत ज्यादा काम हो रहा है तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट तो यहां पे ना मैं सबसे पहले जो मैंने ये ड्रम से गेहों और धान फिलाए थे ना सुबह तो वह एक कटे में भर लूँगे तब उस देड़ तक आजकल धूप रहती है लगभग 6 सवा 6 बज़े तक धूप रहती है तो उसे के बाद यहां पर मैं छत्मा आये हूँ और हलकी हलकी साम होने लग गई है आजकल इतना काम फैला है जहां ना करो तो वहीं कम पड़ जा रहा है गर्मी भी जादा है और काम भी गेहू मैंने उठा लिये हैं और आप यह धान उठाओंगे जिसने मेरा पिसले वीडियो देखा होगा तो उन्हें पता होगा ना जो यह ड्रम मैंने बाहार रखे थे इन में यह थे तो यह मैंने खाली कर लिए हैं और जिननोंने देखा होगा वीडियो तो उन्हें पता है ना कि अब इन ड्रम को खाली करके सुखा के इन में जो नए गेहूं है वो हम लोग भरके रखेंगे तो इसलिए ड्रम को एक-दो दिन सुखा के सुखाने के लिए छोड़ देंगे अच्छ तो यह ना मसूर है जो मैंने उस दिन आपके साथ शेयर किया था तो इसको भी मैंने आज धूप में डाला था क्योंकि फिर इसके बाद टाइम नहीं मिल पाएगा क्योंकि पूरे छत में आड़-तस दिन तक बस गेहूं ही गेहूं सुखाएंगे तो इसलिए मैंने सुचा यहाँ पर मैंने छत में जितना भी सामान फैला था वो सब उठा लिया है और अब पूरे छत में अच्छे से जाड़ो लगा लोंगी तवी कल से हम लोग फिर गेहूं सुखाने के लिए डालंगे ना बहुत सारा गंदगी ओ रही थी छत में तो वही फटा-फट से यह साफ कर लोंगे और थोड़ा सा अंधीरा होने लग गया है तो थोड़ा साप मैनेज कर लिजेए वीडियो थोड़ा सबलर आ रहा है क्योंकि धूप होती है तो जल्दी नहीं आया जाता है चत में और सामके टाइम ही मैं आई थी काम करते करते मुझे यहाँ पे अंधीरा होने ल झाल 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 बारिश आने वाली हो रही है, मैंने गेहुना ऐसे इसके उपड़ से तिरपाल डाल दिया है, गेहुन के उपड़ से और इसको ऐसे ढग दिया है, एक तिरफ़ाल झाल झाल झालाइसे और झाल झाल दिया है,Confald